नमस्ते बच्चों, आज का हमारा पाठ है सिकंदर का अभिमान। बच्चों, सिकंदर एक ऐसा शासक था जो विश्व विजय का सपना लेकर के निकला था। उसने पूरे विश्व पर विजय प्राप्त की केवल भारत को छोड़ करके। यहाँ पर इन संतों के त्याग और बलिदान को देख करके उनके विचारों से प्रभावित होकर वो वापस विश्व विजय के विचार को त्याग करके यूनान लौट गया। आइए पढ़ते हैं ये पाठ। राजा पुरु को हराने के बाद सिकंदर बहुत प्रसन्न था। विश्व विजय की उसकी लालसा पूरी होती दिख रही थी। लालसा मतलब उसकी इच्छा जो थी। पुरु को हराने के बाद उसके सैनिक जश्न मना रहे थे और वह आगे की लड़ाई की योजना बना रहा था। तीन दिन और तीन रात तक सभी सैनिक खुशियां मनाते रहे। सिकंदर ने चौथे दिन शाम को अपने सेनापति को बुलाया और कहा, मैंने इस महान भारत का कुछ भी नहीं देखा है। मैं आसपास का इलाका देखने जा रहा हूँ। इलाका मतलब बच्चों आसपास का स्थान, वहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें हैं, कौन-कौन से स्थान हैं, कौन-कौन से राज्य हैं, ये सब देखने जा रहा हूँ। थोड़ी देर ठहरे, मैं कुछ चुने हुए सैनिकों के साथ चलता हूँ, सेनापति ने कहा। नहीं, मैं अकेले घूम फिर कर इस देश को देखना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि कोई मेरे साथ चले। उससे घूमने फिरने और देखने सुनने में बाधा उत्पन्न होगी। यह कहकर सिकंदर ने साधारण कपड़े पहने और घोड़े पर सवार होकर निकल पड़ा। चारों ओर घना अंधेरा था, मतलब बहुत अंधेरा था चारों तरफ। युद्ध के बाद उसने किसी घर में दीपक जलते हुए नहीं देखा था। अधिकतर घर सुनसान थे। बच्चे बूढ़ों तक की आवाजें नहीं सुनाई पड़ रही थी। केवल हवा साए साए चल रही थी। चारों ओर तबाही और उदासी थी। लेकिन सिकंदर अपने आप को संसार का सबसे भाग्यशाली आदमी समझ रहा था। उसने एक गली से दूसरी गली होते हुए पूरा शहर छान डाला, लेकिन उसे कहीं कोई आदमी नहीं दिखाई पड़ा। शहर के सभी घर वीरान और लुटे पड़े थे। यानी कि जब राजा आक्रमण करते थे ना बच्चों, तो उस समय वो सब कुछ लूट लेते थे। वो ये भी नहीं देखते थे कि बच्चा है, बूढ़ा है, चारों तरफ कत्लेआम हुआ करता था। उस समय भी परिस्थिति यही थी, सब तरफ तबाही मची हुई थी। किसी घर में कोई नहीं बचा था, कहीं से कोई आवाज नहीं आ रही थी। सिकंदर ये देख करके अपने आप पर अभिमान कर रहा था कि मैं बहुत भाग्यशाली आदमी हूँ। जब सब तरफ वीरान मतलब चुपचाप, सन्नाटा, सुनसान, कोई नहीं दिखाई दे रहा था वहां पर। यह सब देखता हुआ सिकंदर नदी के किनारे जा पहुंचा। वहां कौपीन पहने धूनी रमाए कुछ साधु दिखाई दिए। कौपीन पहने मतलब बच्चों लंगोटी, जो छोटी सी लंगोटी जैसे गांधी जी पहनते थे ना, ऐसी लंगोटी को कोपीन कहते हैं। तो वो कौपीन पहन करके धूनी लगाए हुए, मतलब आग जला करके जब वो बैठे होते हैं तो उसे कुछ साधु दिखाई दिए। जाड़े की रात में साधुओं को केवल कौपीन में देखकर उसे बहुत अचरज हुआ। वह सोचने लगा, ये लोग क्या कर रहे हैं? शायद बेचारे बहुत गरीब हैं। कड़ाके की ठंड से बचने के लिए इनके पास कपड़े नहीं हैं, इसीलिए तो आग जलाकर उसके चारों ओर बैठे हैं। इस तरह साधुओं को देखकर सिकंदर दुखी हो गया। उसने सोचा, मुझे इनके लिए कुछ करना चाहिए। यह सोचकर वह लौट आया और सेनापति से बोला, कुछ कंबल और ऊनी कपड़े जल्दी लाओ, मुझे इनकी जरूरत है। सेनापति चिंतित होकर बोला, इतनी रात को कंबल और ऊनी कपड़े कहाँ मिलेंगे? मुझे तुरंत चाहिए, सिकंदर कड़क कर बोला। फिर उसने सेनापति को याद दिलाया, नगर को लूटने के बाद कंबलों आदि का ढेर लगा था, कहाँ गए? थोड़ी ही देर में एक ऊंट पर कंबल, ऊनी कपड़े आदि लदवा कर सिकंदर साधुओं के पास पहुंचा। वह थोड़ी देर वहां खड़ा रहा, लेकिन साधुओं का ध्यान न तो सिकंदर की ओर गया और न ही ऊंट की ओर। वे ध्यान में थे। घंटे भर बाद उनका ध्यान टूटा और उन्होंने आंख खोली, लेकिन ऊंट पर लदे कीमती सामान को देखकर उन्हें किसी प्रकार की खुशी या हैरानी नहीं हुई। उनकी यह विरक्ति देखकर सिकंदर हैरान रह गया। विरक्ति मतलब बच्चों किसी भी प्रकार का मोह ना होना, त्याग की भावना, उसको विरक्ति बोलते हैं। तो वो कह रहे हैं कि जब उन्होंने देखा कि इतनी सर्दी में एक ऊंट इतने सारे कंबल लेके खड़ा है, ऊनी कपड़े लेकर के खड़ा है, तो भी साधुओं को कोई खुशी नहीं हुई, कोई हैरानी नहीं हुई। जबकि बच्चों किसी को अगर सर्दी लग रही हो, उसे ऊनी कपड़े मिल जाए तो वो कितना खुश होता है ना। पर साधुओं की तो त्याग की भावना थी, उनकी विरक्ति थी, उन्हें मोह ही नहीं था किसी चीज से, तो उनकी विरक्ति को देख करके सिकंदर हैरान रह गया। आखिरकार वह सबसे वृद्ध साधु के पास पहुंचा और बोला, महाराज जी जरा देखिए तो मैं आप लोगों के लिए क्या लाया हूं। युवक, तुम क्या चाहते हो? मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूं? साधु ने पूछा। यह सुनकर सिकंदर हैरानी में पड़ गया। उसने कहा, मैं यहाँ कुछ मांगने नहीं बल्कि देने आया हूं। इस कड़ाके की ठंड में आप सबको ठिठुरते हुए देखकर मेरा दिल पसीज उठा, इसलिए मैं आप सबके लिए कंबल और ऊनी कपड़े लाया हूँ। सिकंदर ने कहा, आप सब इतनी ठंड में बैठे थे तो मेरा दिल बड़ा दुखी हो गया, मेरा दिल पसीज गया, इसलिए मैं आप लोगों के लिए ऊनी कपड़े और कंबल लेकर के आया हूँ। आप इन्हें स्वीकारिए। हाँ, आप लोग मेरा परिचय जानना चाहते होंगे। सिकंदर की गर्वोक्ति सुनकर सभी साधु मुस्कुराए। सबसे वृद्ध साधु सिकंदर को तेज नजरों से देखते हुए उसके पास गया, फिर उसके कंधे पर हाथ रखकर उसने पूछा, तो तुम जगत प्रसिद्ध सिकंदर हो? तुम संसार के देशों से उनकी खुशियां छीनकर उन्हें जीतने निकले हो? मुझे एक बात बताओ युवक, एक लुटेरा किस प्रकार एक ही साथ विजेता और दानी बन सकता है? मतलब उसने अपना परिचय भी दिया भी नहीं था। गर्वोक्ति मतलब घमंड से भरी हुई बात सुनकर एक साधु बोला, अच्छा तो तुम ही सिकंदर हो जो इस संसार को जीतने निकले हो, तो तुम कैसे एक साथ विजेता और दानी बन सकते हो? एक तरफ तो तुम दान कर रहे हो और दूसरी तरफ विजेता हो, तो ये एक साथ नहीं हो सकता। सिकंदर को इसका कोई जवाब नहीं सूझा।
अभी तक सिकंदर के सामने ऐसे लोग नहीं आए थे। वृद्ध साधु कहता गया, युवक, यदि तुम सचमुच विश्व विजेता बनना चाहते हो तो तुम्हें लोगों के दिलों को जीतने का प्रयत्न करना चाहिए। दूसरों का मन जीता जाता है, उन्हें खुशियाँ देकर, न कि उनकी खुशियाँ छीनकर। हम लोग साधु हैं और अपनी इच्छा से हमने सांसारिक सुखों से मुँह मोड़ लिया है। हम लोगों को कुछ भी नहीं चाहिए, लेकिन यदि तुम्हें कोई वस्तु चाहिए तो मांग लो, हम लोग उसके लिए प्रयत्न करेंगे। बताओ तुम्हें क्या चाहिए? मतलब सिकंदर जो सोच करके आया था, हुआ बिल्कुल उसके विपरीत, उल्टा। साधुओं को वो कंबल और ऊनी वस्त्र देने आया था, बल्कि साधु ही उसे समझाने लगे कि किसी की खुशियों को छीन कर किसी का दिल नहीं जीता जाता, बल्कि उन्हें कुछ दे करके, दान करके हम लोगों के दिल में अपने लिए जगह बना सकते हैं। तुम तो विश्व विजेता बनने का सपना लेकर के आए हो, ऐसा करो, हम तो सारी वस्तुओं का त्याग कर चुके हैं, तुम्हें कुछ चाहिए तो हमसे मांग लो। सिकंदर को अपने कानों पर विश्वास न हुआ। उसने अभी तक ऐसे किसी आदमी को नहीं देखा था। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। अचानक असहाय स्त्रियों, मासूम बच्चों की भीषण चीत्कारें उसके कान में गूंजने लगी। आगजनी और लूटपाट के दृश्य उसकी आँखों के सामने नाचने लगे। घायलों की कराह और बच्चे, स्त्रियों तथा वृद्धों का बिलखना याद करके उसकी आत्मा छटपटाने लगी। वे बेचैन हो गया। उसने साधुओं को श्रद्धा से झुककर प्रणाम किया और धीरे-धीरे अपने शिविर की ओर चल पड़ा। उसी समय रात को उसने घोषणा की, हम लोग अपने देश लौट जाएँगे, मैं अब विश्व विजय नहीं करना चाहता। उसी समय रात को उसने यह घोषणा की, हम लोग अपने देश लौट जाएँगे, मैं अब विश्व विजय नहीं करना चाहता। बच्चों, हमारे संस्कार, हमारी संस्कृति हमें त्याग करना सिखाती है, कभी किसी को लूटना, खसोटना या बेईमानी करना नहीं सिखाती। और हमारी इसी संस्कृति, हमारे इन्हीं संस्कारों ने विश्व विजेता सिकंदर को भी ये सिखा दिया कि कभी भी किसी का छीन कर हम सुखी नहीं रह सकते। हम केवल देकर, त्याग करके, किसी को प्यार से अपना करके ही सुखी जीवन व्यतीत कर सकते हैं। और यही बात हमें अपने जीवन में भी अपनानी चाहिए।